वर्ल्स मोस्ट पॉपुलर स्ट्रीट फूड में से एक है शवर्मा और अगर आप देहली से हैं तब तो आपको जरूर ही पता होगा कि अलबेक की शवर्मा कितनी फेमस है हेलो फ्रेंड्स वेलकम बैक टू मैं चैनल फ्रेंड्स आज मैं आप लोगों के साथ अलबेक स्टाइल शवर्मा की रेसिपी शेयर करने जा रही हूं जो कि बहुत ही डिलीशियस और बहुत ही यमी लगती है खाने में और जो मैं आपको घर में बताऊंगी कि घर में किस तरह इसे बहुत ही इजी और आसान तरीके से बना सकते हैं तो चलिए फ्रेंड्स मैं आपके साथ अलबेक स्टाइल शवर्मा की रेसिपी शेयर करने जा रही हूं और आप देखिए step to step follow कीजिए शवर्मा मनाने के लिए बोलेस चिकन लेना है तो जिसके लिए मैंने ब्रेस्ट पीसे के हमें पतले पतले slices करने हैं तो एक तेज चाकू लेनी है और उसकी मदद से चिकन के इस तरह से पतले slice करने हैं फ्रेंड्स आप देख रहे होंगे यह कितना थिन लेयर बन रहा है चिकन के slices का और यह देखिए इस तरह से अगर कोई मोटा पीस है तो उसे आप उपर से उसके पीस को पतला कर लिजिए और इस तरह से हमें चिकन के slice सब इकठे कर लेने हैं चिकन ब्रेस्ट को मैंने आप देख सकते किस तरह से पतला पतला slice कर लिया है सभी pieces को मैंने slice कर लिया है और अब देखिए मैं आपको बता रही हूं कि इसमें करना क्या है पीस को लेकर फ्लेवर जो है चिकन के पीस में अंदर तक एबसॉर्ब करेंगे. फ्रेंट्स आप देख सकते हैं मैंने चिकन के सारे पीसेज में कट लगा लिया है. कट लगाने से चिकन बहुत ही फ्लेवर फुल बनता है. और अब इन चिकन के पीसेज को हमें फर्स्ट मिलिनेशन करना है तो मैंने काले मिर्च जो ली थी, हाफ टेबल स्पून काले मिर्च एक निम्बू का जूस और वन टेबल स्पून मैंने इसमें नमा कैड किया है और अब इन सब को अच्छे से हाथों की मदद से मिक्स कर लेना है अच्छे से मिला मिला के ताकि चिकन में अंदर अंदर तक निम्बू का जूस है वो मिक्स हो जाए चिकन को हाथों की मदद से अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि निम्बू का जूस और नमक जो है चिकन की अंदर अंदर तक जाए और अब इसे हम 10 से 15 मिनट तक के लिए छोड़ देंगे और अब हमें सेकेंड मेरीनेशन की तरफ जाना है अब एक बोल लेंगे और बोल में हम मेरीनेशन तियार करेंगे तो अब मैंने इसमें सबसे पहले दही लिया है दही बिलकुल गाड़ी होनी चाहिए और अब मैंने इसमें जिंजर गारलिक पेस्ट डाला है जिंजर गारलिक पेस्ट आप अच्छी quantity में लीजिए जिसे मैंने फुल 1 टेबले स्पून जिंजर पेस्ट लिया है और फ्रेंट्स आप इस मेरीनेशन में गरम मसाले के साथ cinnamon powder ज़रूर mix कीजिए, यह main ingredient है, इससे श्रवर्मा में बहुत ही अच्छा सा flavor आएगा, और अब इन सब को हम अच्छे से mix करेंगे, अब इसमें मैंने 1 टेबल स्पून नमक add किया है, आप ख्याल रखिएगा कि नमक आपने चिकेन में भी पहले से 1 टेबल स्पून marination किया है, तो इसलिए नमक जादा ना हो जाए, और अब इस marination में हम हरी मिर्च और हरा धनिया को crush करके मिलाएंगे, इसका पेस्ट नहीं बनाना है, बस crush करना है, और ये देखिए कितना अच्छा सा कलर आ गया, और अब लास्ट में मैंने इस marination में 2 टेबल स्पून olive oil यूज़ किया है, आप कोशिस कीजिए कि इसमें olive oil ही यूज़ करें, अगर आपके पास olive oil ना हो, तो आप सरसो तेल छोड़ कर, जो भी cooking oil यूज़ करते हैं, वो यूज़ कि लिए, तो second mixture हमारा ready है, तो इसमें हम marinated chicken डालेंगे, जिसे मैंने नमक और निम्बू लगा के रखा था, अब इसे अच्छे से फिर से हम mix कर लेंगे, चिकेन को और mixture को बहुत ही अच्छे से mix करना है, ताकि चिकेन के अंदर में साड़े मसाले का flavor बहुत ही अच्छे से चला जाए, खुब अच्छे से हमें mix करना है, अब इस second marination को हमें 2-3 घंटे तक रखना है, और अगर आपके पास time हो, तो इसे आप marinate करके रात भर भी छोड़ सकते हैं, जिससे flavor बहुत ही अच्छा हैगा हमारे शवर्मा में, शवर्मा का जो test बढ़ाता है वो है garlic sauce, तो हम तेयार करते हैं, लिए लेना है half cup दही, half cup white mayonnaise, 4-5 लेस्टन की कलिया, half table spoon white sesame seed, half table spoon oregano, half table spoon काली मेज पाउडर, 1 table spoon lemon juice, 2 table spoon white vinegar, 2 table spoon olive oil लेना है, और फ्रेंट्स इन सारे इंग्रेडियंट के help से हमें बहुत ही flavorful garlic sauce तयार करनी है, और एक grinder जार लिया है मैंने, और उसमें हम सारे इंग्रेडियंट को एक एक कर डाल देंगे, बस हमें mayonnaise को छोड़ देना है, mayonnaise हमें last में यूज करना है, फ्रेंट्स आप इस garlic sauce को शवर्मा में तो यूज कर ही सकते हैं, बाकि आप इसे roll के साथ या फ्रेंकी के साथ में यूज कर सकते हैं, सारे इंग्रेडियंट डालने के बाद इसमें मैंने 1 टेबले स्पुन नमक शामिल किया है, नमक आप अपने टेस्ट एकोर्डिंग डालिए, और अब इसमें मैंने 2 टेबले स्पुन ऑली वार्ल डाल लिया है, और इसे अब बंद करके मैं ग्राइंड कर लूँगी और अब इसमें हमें शामिल करना है मियोनीज और एक बार फिर मुझे मिक्सर को बस चला देना है और ये देखिए फ्रेंट्स हमारा गार्लिक सॉस तयार है ये रहा हमारा क्रीमी और फ्लेवरफुल गार्लिक सॉस तो चलिए अब नेक्स्ट स्टेप की तरफ चलते हैं फ्रेंट्स शावर्मा के लिए अब हमें रोटी तयार करनी है जिसके लिए मैंने लिया है 500 ग्राम मैदा हाफ कप दही, कुकिंग ओयल और वाम वाटर इसे हम हलके गुनगुने पानी से ही गुन देंगे मैदे में अब हम डालेंगे दही, कुकिंग ओयल और मैंने इसमें 1 टेबल स्पून नमक डाला है नमक आप अपने टेस्ट एकॉर्डिंग डालिए और फिर गुन-गुने पानी के साथ इसका एक soft डो तयार कर लेंगे गुन-गुने पानी के साथ मैदा को गुन्दने से ये होगा कि डो हमारी बिल्कुल soft होगी ठंडे पानी से गुन्दने से थोड़ा सा गुन्दने में भी दिक्कत होती है और टाइम लगता है गुंदने में और ये देखिए फटा फट ये डू हमारी रेडी हो रही है फ्रेंट्स जब भी आप आटा गुंदे तो थोड़ा थोड़ा पानी यूज करें ताकि आटा गीला नहों और जिस प्रोसेस से हम रोटी के लिए आटा गुंदते हैं बस वैसे हलका हलका पंच करके हमें आटा गुंदना है और ये देखिए आटा को गुंद लिया है मैंने और इसे इस तरह से समेट कर मैं एक डू बना लूँगे और इस बड़े से डू के उपर अब तेल लगा लेना है और तेल लगाकर अभी से हम रेस्ट करने के लिए छोड़ देंगे आदे घंटे के लिए चलिए फ्रेंट्स अब हम नेक्स्ट स्टेप की तरफ चलते हैं तो मैंने ग्रिल पैन को गड़म कर लिया है अगर आपके पास ग्रिल पैन ना हो तो आप फ्राई पैन या कोई भी फ्लैट बेस वाली कड़ाई ले सकते हैं और उस पे मैंने थोड़ा सा तेल डाला है और अब इस पे मैं मेरिनेट चिकन डालूँगी यह देखिए चिकन के पिसेस को इस तरह से डाल लेना है फ्रेंट्स देखिए चिकन के पिसेस को किस तरह से फैला के रखना है और इस टाइम पे गैस की फ्लेम जो है वो हमारी मीडियम टू हाई रहेगी और तीन से चार मिनट तेक के लिए इस तरह से हमें कुक करना है ताकि एक साइड बहुत ही अच्छा ब्राउन कलर आ जाए पांच मिनट हो गए है अब हमें चिकन को पलट कर दूसरे साइड से कुक करना है तो मैंने चिकन को टर्न कर लिया है और इसे अब दूसरे साइड से भी अच्छे से गोल्डन कलर देना है फ्रेंड्स जब दोनों साइड चिकन के ऊपर अच्छा सा गोल्डन कलर आ जाएगा तो फिर आप गैस की फ्लेम बिल्कु लो कर दीजिए और इसे पांच मिनट तक के लिए और कुक होने दीजिए फ्रेंड्स इसमें आपको 10 से 12 मिनट लगेंगे और चिकन आलमोस्ट कुक हो चुका है देखिए मैं आपको चेक करके दिखा रही हूँ चिकन खुद बखुद तूट रहे हैं तो अब इसे मैं डिशाउट कर लूँगी फ्रेंड्स अब इसी पैन में मैंने फिर से थोड़ा सा तेल डाला है और चिकन के जो बाकी पीसेज बचे हुए हैं उसे भी डाल कर मैं उसे कुक कर लूँगी फ्रेंड्स कुक किया हुवा चिकन को अब मैंने छोटे छोटे पीसेज में काट लिया है इस तरह से काट लेना है देख रहे होंगे कि मैंने कितने चोटे चोटे पीसेज बनाए हैं इसी तरह से हमें अपने साड़े चिकन के पीसेज को चोटे चोटे शेप में कट कर लेना है अब मैंने एक फ्राइ पैन गरम कर लिया है और उसमें टू टेबल स्पून कुकिंग वाल डाला है और इसमें अब मुझे डालना है एक प्यास को बस रफली चॉप्ट किया हुआ इसे बारिक स्लाइस मत कीजिए बस हलका हलका मोटा मोटा रफली चॉप्ट कर लीजिए प्यास को एक से दो मिनट तक के लिए सौटे करना है ताकि इसका कलर चेंज नहों बस ये सौफ्ट हो जाए प्यास सौफ्ट हो चुका है और अब मैंने इसमें एक टमाटर को डाला है टमाटर भी मैंने मोटाई स्लाइस किया था बस इसे एक से दो मिनट तक टमाटर भी सौ प्यास टमाटर के साथ इन साड़े पीसे को हमें एक से दो मिनट तक मिक्स करना है ये देखिए बस लो टू मीडियम फ्लेम पे और बस अब इसे निकाल लेना है फ्रेंड्स आप देख रहे होंगे कितना खुबसूरत सा कलर आ गया है चिकन का और अब चलिए नेक्ट से स्टे कीमा बनाना है ये बहुत ही इंपोर्टन्ट स्टेप है इस स्टेप को जरूर फॉलो कीजिए क्योंकि इससे कीमे का टेक्स्चर बिल्कुल अलबेक के कीमे की फिलिंग जैसा आएगा फ्रेंड्स आप देख रहे होंगे मैंने कितना बारी कीमा किया है और इससे अब बस हम अलबेक स्टाइल शवर्मा तयार करेंगे तो चलिए ये फिलिंग हमारी रेड़ी है अब हम नेक्स्ट स्टेप की तरफ चलते हैं फ्रेंड्स अब मैंने जो मैदे की डो तयार करके रखी थी इसकी अब रोटी बना लेनी है इस तरह से बस जिस तरह से आप नॉर्मल आटे की रोटी बनाते हैं बस हमें एक प्लेन रोटी तयार करनी है ये देखिए इसकी थिकनेस बिल्कुल पतली है तवा को मैंने गरम कर तो इसे बगाल्क दालिया, और इस पर रोटी डाली है, रोटी बिल्कुल हलका सेकना है। इसमें कोई डॉक दार्क कलर, रोटी के ऊपर सोबित है क क्यूंत कुछ JIM एक साइब ते छुक हो ने आप देख रहे होंगे कि रोटी के ऊपर एक भी एसपार्ट नहीं है बस इसे लाइठ ही हमें सेखना है रोटी जब भी बनाएंगे तो मेडियम फ्लेम होगी हाई फ्लेम पे आप मद बनाईए रोटी वरना इस पे एक ब्राउन कलर आ जाएगा और बस एक कपड़े की मदद स इस तरह से आप रोटी बनाते हैं बस वैसे ही हमें मैडे की रोटी तयार कर लेनी है आप चाहें तो इसे आप चिम्टे की मदद से भी सेख सकते हैं ये देखिए इस तरह से चलिए अब शवर्मा को एसेंबल करते हैं तो रोटी के उपर मैंने गारलिक सॉस लगा लिया है रोटी के चारो तरफ हमें गार्लिक सॉस को अच्छे से स्प्रेड करना है और अब इसके बीच में हमें स्रवर्मा की फिलिंग डालनी है। और क्या मज़े की खुश्बू आ रही है श्रवर्मा की फिलिंग से। अब इसके उपर मैंने थोड़ा सा और गार्लिक सॉस डाला है, सॉस आपके उपर है, आप जितना यूज करना चाहें उतना कर सकते हैं, जितना क्रीमी आपको पसंद हो शवर्मा, और इस तरह से हमें फोल्ड करना है, और ये देखिए मैंने कैसे फोल्ड किया है, ये अलबेक स्टाइल शवर्मा रेडी है, तो चलिए इसे हम गर्मा गर्म सर्फ करते हैं, आप इस अलबेक स्टाइल शवर्मा को घर में जरूर ठ्राइ कीजिये, और देखिए ये कितनी टेस्टी और कितनी ही डिलीशिएस लगती है खाने में, खाणे में अगर हमारी ये कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ